37th Foundation Day है इस इंसिट्टीूट का, 37 यह पहले यह इंसिट्टीूट यहाँ पे इस्टावलिश हुआ था, इस इंसिट्टीूट का मैंडेट अग्रिकल्चर वाटर मेंजमेंट की टेकनोलोजीज डेफलप करना है, उसमें कैनल वाटर मेंजमेंट का भाग है, उसमें संस्तानों के साथ जुड़ करके और इनका अपना रिसर्च फाम है, उसके साथ मिलकर के, इसके अलावा, इनके पास में एक अलिंडिया कोडिनेटर रिसर्च प्रजेक्ट है, जिसके 35 सेंटर से सारे देश में, तो सारे देश के लिए भी वाटर मेंजमेंट की टेकनोलोज जाहा भारतियों कुशी गवशना परिशदर एक अनुस्ठान, तार संत्रिस्थमों प्रतिस्था दिवस पालित है उतिला, एबुं एही संत्रिस्थमों प्रतिस्था दिवसरे अतितिभावरे मुँ जगदे इतिली, आमें समस्ते जीबन पाईं जडर आवस्यकता विशेर अनुभव करुचे, परिवर्थिता परिश्थितिरे जडर पाईं, जेत्तिकी कोठा बाडी निर्मान होची ता पाईं जडर आवस्यकता, एदीटाकु मिशेहिदेले परिवेश पाईं जडर आवस्यकता, तेनु क्रमसह यहां बढ़ी-बढ़ी चालीची, एबुं सत्तक कहीवा पुलगाले बर्तमान जडर परिवर्तन और आवस्यकता परिश्थिती शुष्ठी हैची, एबुं विशेशकरी आमार सहरी करौन और ब्यवस्ता जारी रहीची, लोक शंक्यार जबृद्धी घटूची, फाद्यर आवस्यकता मध्धा बढ़ी-बढ़ी चालीची, जदी जड़कु शू बिनिजोग करा न जाए, समय आसिव जे ये सभ्यता दिने जड़ विहुने मध्यां लोप पाईबार आसंका सुरुष्टि होचे तेनु एभली एक अनुस्ठान निश्चित भावे, जड़र किभली भावरे, प्रुशी खेत्र रे एब अनकुरुशी खेत्र रे, जड़र विनिजोग, सु बिनिजोग करा जाए कारीबा ये अनुस्ठान टिसेत्में कार्जय करूची एब विशेशकरी वईजानिकमाने सेमाने किभली भावरे एथि प्रती तांकर गवेशना को आउरी सानीत करीबे, आउरी तोराननीत करीबे, जवुथिरे एक बड़ ओडिशा राज्यन हो, सारा भारत वर्ष मध्यां एथिरे उपक्रुत होब, एब आजीरे दिनरे अनेक सुभकामना वो सुभेच्चा. आउरी चेर में चीज़े डेवल्ड डाकर अमबस सार भी थिले, आउरी नेस्टनल राइस इंस्टिट्टर डाइरेक्टर भी आजी आमसे तो पस्ति थिले, आउरी प्रोग्रममने आमें आमें आउरी बर्षर जु टेक्नोलोजी अची ताको आमें केमिती जु आमें क्रॉप डाइबरिश्पिकेसन करें लोको काली धाना चासा कुरुचोंती जुटरे की आमारो बहुत जोलो दर्कार तक्कु चाड़िकरी मादे अन्यो क्रॉप रे कौम जोलो दर्कार कें ताधिरू बहुत लाभवा नहीं पारीवे, सेही तर आमें कामा कुरुचु अब एक जुँ इनफरमेसन कंबिलीकसन टेक्लोजीला सेंसर माध्यार दूटाकी डिजिटाली मोबाइल अप्लिकेसन माध्यू अमरें गोड़े चासाई जानी पर बहुत बहुत भलाभवारे चासी तक्कु तक्कु आगारें अचाराइब बहुत भलावारे चासी यहां इन्पर्मॉसान मेलीव, तांको केते वले पानी देवा पाड़ीव, केते पानी देवा पाड़ीव, तून सही दिश्ट्रू आमरो एज टेक्नोजी आमरो आजए अज़ी आज़्या इंस्ट्रूट्टुर्ट्ट्ट्ट्टिये कला, आमें धिरे दरे आगको बड़ु भूपस्टों अनुष्टों कर स्पार्ण टीछ प्रिफटों कर देखानुष्टों को अनुष्टों एक रावी ए स्टूटीट कर देखानु प्ल्लांत जानन टेक। पर शामस्तों मौन्सका. वाह नाह्यों नहीं इति हो से नाही था3 मीण थाज मुष्छ hazardики नाहीं करवडर्ब रडु धिस दीधार थे आजीटुन था ले। and in the last 36 years of this institute, they have done tremendously very good work towards the saving of the agricultural water. You may be knowing that water is a limited resource and we see the recent trend of depleting groundwater table also. So, put together, it is our responsibility that how the water, whether it is surface water or the groundwater, we should use it optimally so that our resources should not be over-exploited and it should be more sustainable. So, our objective is that different kind of success stories are available with us, particularly in the field of water management in agricultural fields and which are leading to the saving of water. And those should be upscaled, outscaled, so that large amount of water can be saved and that can be utilized for the purpose of the mankind. We are already stressed and it is high time that we should look for the managing aquifer recharge through different techniques so that our resources, particularly the groundwater resources, should be more sustainable. And the kind of tremendous pressure that we are recently witnessing, it's the time that we should go for the artificial groundwater recharge and those kind of interventions which can help in making the sustainable groundwater. जादिया आपणों को आमों वीडियो टी भल लगिला, तेबे आमों चैनेल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करिबा कुछ जमाभी भूलों तो नहीं झाल झाल